नमस्कार स्वागत है आप सभी का निउस वर इंडिया देख रहे हैं आप और मैं हूँ आपके साथ कृत का विलेटिन शुरात इसो की बड़ी खबर के साथ दिल्ले से इसो की बड़ी जानकर मिल रही है मुख्य मंतरी योगी आधितनाथ के दोरे को लेकर तयारिया इसो को तेज हैं योगी आधितनाथ की पहुचने से पहले ही यूपी भवन को फूलों से सजा दिया गया है यह तस्वीरे भी इसो को आपको दिखा रहे है यूपी भवन की यह तस्वीरे जहाँ पर अपसे कुछ अच्छी देर में मुख्य मंतरी योगी आधितनाथ पहुचेंगे और उनके पहुचने से पहले ही यूपी भवन को पूरी तरह से सज़ा दिया गया है। अच्छी देर में मुख्य मंतरी योगी आधितनाथ पहुचेंगे। पुष फूलों के द्वारा सजा दिया गया है। तो योगी सरकार 2.0 की तयारिया सुकत तेज हो चुकी है। और आप देख रहे हैं यह तस्वीर हैं। अच्छी देर में योगी आधितनाथ पहुचेंगे। तो अब से कुछी देर में मुख्य मंतरी योगी आधितनाथ हिंडर एयरपोर्ट पहुचेंगे। उसके बाद में रोड के रास्ते दिल्ली में सरत यूपी सदन जाएंगे मुख्य मंतरी योगी आधितनाथ। और उसके बाद में आज प्रधान मंतरी रहेंद्र मोदी, केंद्री ग्रह मंतरी अमित श्या, राश्ट्री अधिक्ष जेपी नड़ा और साथी भारती चिंदा पार्टी के जो शीष नेतनाथ तो एंगे। योगी आधितनाथ चुनावों के बाद एक बड़ी जीत दर्ज करके यूपी सदन आ रहें और इस खुशी में यूपी सदन को भी फूलों के द्वारा पूरी तरीके से सजा दिया गया है। वो भी उत्तरप्रदेश सदन में आए हुए है योगी आधितनाथ की तयाए जो स्वागत है उसके लिए और हिंदू वाहिनी के जो कारे करता है वो भी उत्तरप्रदेश सदन में आ चुके हैं। थोड़ी देर का वक्त बचा है जब उत्तरप्रदेश के सीम योगी आधितनाथ यहाँ पे आएंगे उनके साथ तमाम जो भारते जन्ता पार्टी के बड़े पदा अधिकारी हैं। जो भी यहाँ पे मौजूद होंगे जो सीम के सिक्योर्टी है वो यहाँ पे आ गई है। जीत के बाद पहली बार दिल्ली दौरा जो योगी आधितनाथ का है वो होने वाला है और थोड़ी देर का वक्त बचार आप देखिए किस प्रकार से यहाँ पे जो तैयारिया है वो कर ली गई है जो सीम के सिक्योर्टी में जो लोग रहते हैं जो अधिकारी रहते हैं वो बाद अलग अलग जगों पे सीम योगी जाएंगे जिनके साथ सीम योगी की मुलाकात होने वाली है चाहें ग्रीय मंतरी हमिशाह की बात करे रक्षा मंतरी राजनाथ सिंग की बात करे या खुद प्रधान मंतरी की बात करे पसाम का समय बताया जा रहा है जब प्रधान मंत उसके बाद दिल्ली दौरा सीम योगी का काफी एहम हो जाता। गहे मंतरी से मुलाकात करेंगे। जो मंतरी थे राज्य मंतरी शोतंतर प्रभार उनके साथ बैठक की थी और बैठक के बाद उनसे फीडबैक लिया था। और जिस तरीके से उत्तर प्रदेश सरकार ने दोबारा से वापसी की है कि इतिहास रचा है पिछले 35 सालों से ऐसा नहीं हुआ था कि वर्तबान सत्र में ही कोई सरकार वापसी की हो किसी ने। लगातार कल जहां अपने संगठन के पताधिकारियों के साथ बैठक कर रहे थे बीजेपी प्रदेश संगठन के लोगों के साथ उन्होंने चर्चा की थी मंधन किया था और अब उस फीड़बैक के साथ मुख्यमंतरी योगी आदितनाथ अपसे थोड़ी देर बाद दिल् राजनास सिंग्ज से भी वो मुलाकात करेंगे गरह मंतरी हमीशा से उनकी मुलाकात होगी बीजेपी अद्ट, जेपी नर्ड़ा, खुद प्रदान मंतरी, मोधी और उसके लावा म घरबीजेपी के संगठन महा मंतरी की बात करें, इसके लावा उन्वियल प्रदेश में ज सबसे बड़ा सूबा है और मुख्यमंत्री योगी आदितनाथ के चेहरे पर चुनाओ लड़ा गया और जीता भी गया और इतिहास रचा 35 साल का जो रिकॉर्ड था उसको भी भारती जंता पार्टी ने तोड़ा है तो निश्चित है कि बहुत सारे विसेओं को लेकर मंतन है किसके विभाग में बदला होना है जो मंत्री अपनी साख सीट नहीं बचा पाएं हैं कहीं न कहीं उनका अज्यस्ट्मेंट कैसे होगा दिप्टी सियम के सो परसाद मौर भी है जो अपनी सीट नहीं बचा सके हैं उन पर क्या निरड़ा होगा मतलन कि उनको विधान परसा अज्यस्मेंट किया जाएगा उसके अलावा बेबी रानी मोर जो की राजरिपाल रही है और भारती जनता पार्टी शामिल हुई थी और अब वो आगरा ग्रामीर से विधायक है उनका अज्यस्मेंट क्या होगा क्योंकि महिलाओं ने बड़े पैमाने पर भारती जनता पा बार बारा हैं तो निश्चित है कि तीन मंत्री उनके कोटे से हो सकते हैं वहीं अगर हम दूसरे सहयोगी दल बात करें निशाद पार्टी की तो निशाद में जहां डॉक्टर संजय निसाद को खुद बीजेपी ने मेलसी बनाया है उनके एक बेटे सांसद हैं दूसरे बे अब ही तक जो चीजे निकल कर सामने आ रहे हैं कि निशाद डॉक्टर संजय निसाद का मंत्री बनना बिल्कुल तैय है ये भी संभव है कि उनके जो कोटे से मंत्री बन कराएं हैं कहीं न कहीं उसमें भी एक या दो लोगों को जगे दी जा सकती हैं तो ये वो बहुत महात तो पूर्ट चीजें हैं जिनको लेकर मंधन होगा दूसरा अगर हम प्रसासनिक अधिकारियों की बात करें तो राजधानी लखनों की सरोजनी नगर्शीर जो की मंत्री स्वाती सिंग की हुआ करती थी उस पर डॉक्टर राजेसोर सिंग जो की एडी में जॉइन तो उनको भी अज़ेस्मेंट करना है कानपूर के पुलिस कबिस्नर रहे असीम अरूल जो की कन्नौस से जीत कराएं हैं उन पर भी कही न कहीं फैसला होना है ये वो बड़े चेहरे हैं उतर प्रदेश के कानून मंत्री के अगर हम बात करें बरजे स्पाठाक जो की कहीं कही ब्राम्भर चेहरे के तोर पर जाने जाते हैं उनका कद बढ़ाया जा सकता है बीजेपी ने पिछले अगर हम चार महिनों का रिकॉर्ड देखेंगे तो 437 लोगों को भारती जन्ता पार्टी में अलग अलग छेतरों में जोईन कराया और इस रणनीती के तहर जोईन कराया कि कहीं न कहीं बीजेपी की परफॉर्मेंस बेतर हो जो एंटी इंकमेंसी है उसको घटाया जाए जिसमें लक्षमी कांद बाचपई जो की जोईनिंग कमेटी के चेयर मैन है बीजेपी के पूर परदेश अध्यक्च रहे हैं 2014 में जब भारती जन्ता पार्टी ने देश मे सरवाधिक सीटे 73 सीटे उत्तर परदेश से लोग सभा की जीती थी उस दोरान वही परदेश अध्यक्च चते ये वो महतुपूर्ण चेहरे हैं जिनका कद बढ़ाया जा सकता है जिनको बड़े पद सरकार में दिये जा सकते हैं तो निश्चित है कि मुख्यमंतरी फीड़ होगा 2024 में तो उसका रास्ता उत्तर परदेश से होकर जाता है यही एक बड़ी वज़ा है कि जो यूपी कैबिनेट का जो सपद ग्रहन होगा जिसमें मुख्यमंतरी योगी आधितनाद खुद सपत लेंगे और उनके साथ में उनके सायोगी मंतरी भी सपत लेंगे अधा मोहन सिंगो यह बड़े चेहरे के साथ ही जो केंदरी कैबिनेट के मंतरी है वो इसमें शामिल होंगे बीजेपी सासे सभी परदेशों के मुख्यमंतरी शामिल होंगे तो निश्चित है कि उसको लेकर जिस तरी किसे आपने दिखाएंगे कि बिल्कुल भव्या है कार परदेश्री मंदल में शामिल करना जो दोहजार 24 में फाइदेवां साबित हो लोग सबाक चुनावों के दौरान सभी पार्टियां देखती हैं और यही कारण है कि सायद केशों प्रशाद मौर्या को सीठ हारने के बावजूद उतना तवज्जों दिया जा रहा है बात करें तो मंद्रियों के नए चेरे अगरहम बात करें। पंकर सिंग का भी नाम की चर्चा में पंकर सिंग को मंत्री बनाया जा सकता है निसाद पार्टी से एक मंत्री बनाया जा सकता है अनुप्रिया पटेल की पार्टी से मंत्री बनाया जा सकता है तमाम जो कयास है वो लगाया जा रहे हैं दिल्ली में इसको लेकर मन्थन होगा चिंतन होगा बैठके होंगी इसके बाद नामों का जो खुलासा है वो हो सकता है सबस्क्राइब जाथ जानती है कि फायदा 2024 के चुनाओं में हो उत्रप्रदेश सदन के अगर हम बात करें तो यहां पे भारती जन्ता पार्टी के तमाम कारेकरता जुटने मौजूद हो चुके हैं योगी का स्वागत करने के लिए और यहां पे जैसरी नाम के नारे का उद्गोस हो रहा है मोधी योगी के नारे लग रहा है आप तस्वीरे देखिए किस प्रकार से यहां पे फूलों से सजाएगा है गर्षण समारो होगा यह बड़ी जानकार इस उत मिल रही है होली के बाद यूपे में होगा शपत ग्रहर देखिए होली के बाद क्योकि अन्दाज़ा इसलिये लगा जासकता है कि अभी 10 मार्च से लेकर के 18 मार्च तक होलाश्टक चल रहे है तो होलाश्टक में कोई भी शुब कारे, कोई भी मंगल कारे नहीं होता है और यही चीज उत्राखंड में भी हमें देखने को मिली कि होलाश्टक के कारण वहाँ भी होली के बाद ही शपत गर्ण होगा अब यह जरूर से उत्रों के हवाले से जानकरी मिलें कि होली के बाद ही उत्तर प्रदेश के लिए शपत गर्ण होगा अधिक जानकरी के साथ एसके वाच्पे हिवारे समबादाता लखना उस जोड़े होए सीधा उनका रूप करते है इसके अगर देखा जाए तो हालकी अंदाजा यह लगा जा रहा था क्योंकि भारतिय जंता पार्टी देन और शुब कार रहे है और इससे पहले मुरत उरत इन चीजों में तमाम विश्वास रखती है ऐसे में होलाश्टक में चांसिस नहीं लग रहे थे सरकार बने के शपत ग्रहण के तो अब ये चीज़ कहीं नहीं साफ होती नजर आ लिए कि होलाश्टक यानि की होली के बाद ही शपत ग्रहण समारो होगा उत्तर प्रदेश्व के अंदर अब बिल्कुल निश्यत है क्योंकि अगर हम देखें तो अभी तक 15 और 16 मार्च की तारीक चल रही थी जब मुख्यमत्री योगी आदितना सफ़त ले सकते हैं हाला कि आज मुख्यमत्री दिल्ली पहुच रहा है और मन्थन होगा और ये मन्थन लंबा चलेगा लंबा मतलब कि आज और कल दो दिन मन्थन चल सकता है और उसके बाद होली आजाएगी और कहीं कहीं होलास तक भी चल रहे हैं चुकि 18-19 जो होली का समय है और बीजेपी तितिवार के हिसाब से ही चीजों को आगे बढ़ाती है तो जो अभी तक चीजें हैं जो कि बीजेपी प्रदेश अध्यक सुतन देव सिंग भी कह रहे हैं कि 20 तारीक के बाद मतलब साफ है कि 19 तारीक को जब होली खत्म होगी तो कहीं न कहीं 20 तारीक के 12 सफत लेंगे दूसरा कारेकाल के लिए वो सफत ग्रहन करेंगे और उनके साथ में वो उनके सहयोगी मंतरी और डेप्टी सीम भी होंगे जो कहीं न कहीं इस बार उत्तर प्रदेश में उनके सहयोगी के तोर पर काम करेंगे और चुकि प्रदान मंतरी मोदी समये तो जो कें किया जा सकता है कि आखिर वो तारी कौन होगी जिस दिन उत्र प्रदेश के मुख्यमंतरी सीम योगी आदितनाथ दोबारा से मुख्यमंतरी पत्की शपत लेंगे तो ये बहुत सारी चीजें हैं जिन पर लगातार आज मंथन चलेगा आज का दिन महातोपूर्ण है क्योंकि उत्तर प्रदेश देश का सबसे बड़ा सूबा है और बीजेपी ने कितिहास रचा है पिछले 35 सालों के गर हम बात करें तो किसी सरकार ने इमीडेट सतर में वापसी नहीं की थी और मुख्यमंतरी योगी आदितनाथ ने की है नोड़ा जाले वाले मुख्यमंतरी कभी वा तो बीजेपी बहुत सारी चीजों का ख्यार लखेगी और कोशिश करेगी कहीं कहीं बहतर चीजे जिन चीजों को लेकर लगातार विपक्स सवाल उठा रहा था उनको दूर किया जाए तो तितिवार और सुब महूर्त का ध्यान रखते हुए बिलकुल इंतजार करना हो गा जारी हार के बाद में अब कॉंग्रेस की तरफ से बैठक आयो जित की जारी दरसल कॉंग्रेस संसदिय दल और CWC की आज बैठक होने वाली है सुबा साड़े दस बजे कॉंग्रेस संसदिय दल की ये बैठक होगी 10 जनपत पर CPP की बैठक बुलाई गई है संसदिय रणनीती सम्हूं से जुड़े लोग इस बैठक में शामिल होगी कॉंग्रेस कारेकारनी समिती की भी बैठक होगी यानि की पांच राज्यों में जो हार का सामना कॉंग्रेस को करना पड़ा सीधे तोर पर उसमें रणनीती क्या रही और क्यों हार का सामना करना सारे दस बजे का समय हाला कि इस बैचक के लिए रखा गया है तो पांच राज्यों में करारी हार के बाद में अब कॉंग्रेस की ये बैचक है और सिर्य तो आप आगर देखा जातो हार की समिक्षा कही ना कहीं की जाएगी कि आखेर चुनावों की दौरान कहा कमी रह गई कि इन चीजों में कमी रही जिनको सुधारा जा सकता है क्योंकि अब अगर देखा जा तो अगला पड़ाव जो है वो 2024 का होगा जो अपसे बड़ा टेस्ट रहेगा और इसी पर दिजान करी देने के लिए हमारे साथ हमारे समवादाता प्यूश इसकत जुड़ गए हैं सिधा उनका रुख करते हैं दिल्ले से प्यूश कॉंग्रेस भी अब कहीं न कहीं हार जो पांच राज्यों में मिली जो करारी हार हुई उसकी समिक्षा बैठक आज करने जा रहे हैं प्यूश जी बिल्कुल देखिए CWC की बैठक है जिसमें तमाम कॉंग्रेस पार्टी के पताधिकारी मौजूद होंगे चाहें सोनिया गांधी के बात करें, राहूल गांधी के बात करें, केसी वेनु गुलपाल के बात करें तमाम वो लोग इस बैठक में मौजूद होंगे और पांच राज्यों में जिस प्रकार से कॉंग्रेस पार्टी को करारी हार मिली है इस पर चिंतन मंतन होगा. लगतार चुनाओ के दोरान भी आपने देखा होगा, कॉंगरेस पार्टी लगतार बैट के कर रही थी कि आखिर सिर्श नेतिर्तों में या कॉंगरेस पार्टी के बड़े नेताओं में क्या दिक्कत हो जाती है कि आपसी फूट हो जाता है, उत्रा चुनाओं को लेकर साय दिया ही कारण एक उत्राखंड में भी कॉंग्रेस पार्टी को नुकसान उठाना पड़ा उत्तर प्रदेश की आप बात देखे लगतार प्रियंका गांधी अलग-अलग इलाकों का दौरा कर रही थी लखीम कुपूर का मामला उठाया हर जगह प्रिय चीजों को लेकर आज कॉंग्रेस पार्टी में एक बड़ा चिंतर और मंधन होने वाला है कॉंग्रेस पार्टी के तमाम जो बड़े नेता है वो इस बैठक में मौझूद होंगे क्योंकि अब लोगसभा के चुनाओं होने वाले हैं कॉंग्रेस पार्टी एक मजबूत दल के तोर पे देखा जाता रहा है ऐसे में कॉंग्रेस पार्टी को किस प्रकार से मजबूत किया जाये कॉंग्रेस में किनके हाथों में कमान दी जाये ताकि लोगसभा के चुनाओं को मजबूती लोगसभा के चुनाओं में कॉंग्रेस पार्टी को मिल सके इसको लेकर यहां लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया ऐसे के साथ खबरों में आगे बढ़ते हैं उत्राखण में मुख्य मंतुरी की रेस में सबसे आगे जो नाम चल रहा है वो है पुष्कर सिंग धामी का तो बड़ी जानकारी आपको दे रहे हैं विधायक दल की बैचक में अगले CM पर महर लगाएगी तो विधायक दल की बैचक में इस नाम पर चर्चा की जाएगी बड़ी जानकारी आपको दे रहे हैं और अधिक जानकारी के साथ विशेश संवधाता सुधीप जैनिस क्योंकि नाम तो कई सारे चल रहे हैं लेकर सबसे उपर जो नाम आ रहा है वो है जो नाम पर चर्चा करेंगे जिए जिए विधायक अभी तो ने पर चुनाओ लड़े तो अपनी सीट चोड़ने को तयार है जिए अभी थोड़ी देर बाद अमिच शार गुजराट चे बिल्ली पहुंच रहे हैं और दिल्ली में वो उत्रहंत के नेताओं और संगटन के नेताओं से उत्रहं भारती इंता पार्टी की सरकार गटन पर चप्चा करेंगे थोड़ी देर पहले मेरी भारती इंता पार्टी के बड़े नेता और कैबिट संत्री से फोन पर जो बात हुई है उन्हों ने बताया है कि 19 तारिक को यानि 19 मार्च दिन शनिवार होली के बिढ़ायकों के नाम मुक्मंती पुष्कर सिंधामी को रिपीट किये जाने के नाम यह तमाम तरेके की चर्चाएं अभी तैर रही हैं जी जो चर्चाएं हो रही हैं उसमें कई सारे नाम में शामिल हैं देखा जाये तो धन सिंग रावत होगे सत्पाल माराज होगे मदन क अशिक हो गए अनिल बलूनी अजय भट रमेश पोक्रिया निशक और सबसे उपर फुष्कर सिंधामी कि जो भारतियंता पार्टी नेक टूनेट जैसे सिके में थी कॉंग्रेस की वे उती पर अंडर करंट भाजपा काया यह बास रही है कि प्रधान मंत्री मोदी और योग नहीं कुछ नुक्सान हो गया और वो चुनावधार गये लिहाज़ेट सिंपथी उनके साथ है लाकी आला कमान क्यानियर ने लेता है प्यूस गोएल कि इसका नाम लेकर आता है विधान मंदल दिल में राए और आपको रोकना चाहेंगे इसी बीच इसकी बड़ी चानकारी मिल रही है आपको बता दे कि मुख्यमंत्री योगी आधितनात दिल्ली के लिए लखनों से रवाना हो चुके हैं और यह तस्वीरे सुकता आपको दिखा रहे हैं दिल्ली के लिए रवाना हुए है मुख्यमंत्री योगी आधितनात और यह सीधी तस्वीरे सुकता आपको करेंगे और इसके लिए सिधे तोर्पर देखा जाया है तो यूपी सदन को फूलों के द्वारा शॉजा भी दिया गया है यह तस्वीरे आपको दिखा रहे हैं डिली के यूपी सदन के जहांपर योगी आदित्यनाथ के आने का इंतजार है और किस तरीके से यूपी सदन को सुजाया गया है वो भी तस्वीरों में आप देख सकते हैं तो मुख्य मौंतरी यूगी आधितिनाथ दिल्ली के लिए रवाना हो चुके है एक बड़ी जीत हासल करने के बाद अब आज जीत के बाद में पहला दोरा है उनका दिल्ली का तो लखनाओ से रवाना हो चुके है दिल्ली के लिए अपसे कुछी देर में दिल्ली पहुचेंगे और दिल्ली आकर के सबसे पहले तो स्वागत होगा उनका यूपी सदन में स्वागत होगा तमाम जो नेता हैं वहाँ पहले से मौझूद हैं सीम के स्वागत के लिए यूगी आधितनाथ के स्वागत के लिए लखनों से निकल चुके हैं योगी आदितनाथ दिल्ली के लिए रवाना हुए हैं लखनों से निकल चुके हैं योगी आदितनाथ अपने महा अभियान के लिए लखनों से रवाना हो चुके हैं और आप चुकी वो दिल्ली पहुच रहा है तो कहीं आज का दिन महातोपून है जो खास्तोर पर उत्तर प्रदेश के लिए बिल्कुल काफी महतोपूर रहेगा और कहीना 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 कर देखा जाये तो उत्तर प्रदेश में सरकार में कौन-कौन से मंत्री शामिल होंगे ये तमाम डिसकुशन तमाम चर्चाएं और बैठर के दिल्ली के अंदर होने फिलाल तमाम जानकरी देनी के लिए इसके बातार नसर बनाए रखे और खब्रों का सलसला भी यूज और इंडिया पर यूह लगातार ज्वार्ट